तो आज के इस बहुत ही खूबसूरत सेशन की हम शुरुआत कर रहे हैं। आगाज़ करने से पहले मैं सबसे अनुरोध करूंगी बैठ जाएं। देखिए कार्यक्रम में जो वार्ता है, जो संवाद है, जो बात है, वो उसमें और नई बातें और नई कड़ी उभर कर आएगी। सभी हमारे साथी इस समय जो उपस्थित हैं Jashn-e-Adab के इस बहुत ही सुंदर कार्यक्रम में जो हमारे साथ हैं, आप सब लोग बैठ जाएं और करते हैं शुरुआत एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक की, जहां पर हम देख रहे हैं कि आज जब तकनीक का ज़माना है, अगर हम कहें कि आज टेक्नोलॉजी हमारे जीवन के हर पहलू को छू चुकी है, तो उस परिस्थिति में क्या ये जो तकनीक है, जब हम टेलीविज़न की ओर आते हैं, क्या ओटीटी, जी हाँ, जो आज एक हर घर का एक शब्द आ गया है, ओटीटी ने एक विकल्प दिया है या बदलाव दिया है?
Check check check, hello hello.
इस पहलू पर हम आज के इस कार्यक्रम में बात करेंगे। और जैसे कि बताया गया कि हमारे बीच, हमारे साथ एक ऐसे ख़ास शख्सियत हैं जिनको परिचय की ज़रूरत नहीं है, पर फिर भी मैं कुछ शब्द उनके सामने बारे में कहना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि आप लोग सबसे पहले तालियों के साथ प्रोफेसर, प्रोफेसर अशोक साहब का स्वागत करें। प्रोफेसर अशोक साहब, sir retired from department of Hindi, Jamia Millia Islamia. Sir has also been the Hindi coordinator at Institute of Lifelong Learning at University of Delhi. Uh, you have you you're an author, you're a poet, और सर आपकी आज इस बहुआयामी शख्सियत के साथ आज के इस विषय पर हम मार्गदर्शन प्राप्त करेंगे। ये हमारे लिए सौभाग्य की बात है। हमारे साथ जनाब Faisal Malik जी भी उपस्थित हैं। आप प्रोड्यूसर हैं, एक्टर हैं और कला व संस्कृति की दुनिया की जो बारीकियां हैं हम आपके साथ समझेंगे इस प्रोग्राम पे। वार्ता की शुरुआत करने से पहले आ, मैं अशोक सर के पास सबसे पहले आना चाहती हूँ। अशोक सर, निस्संदेह तकनीक ने, टेक्नोलॉजी ने, इंटरनेट ने जीवन को परिवर्तित कर दिया है। शकील साहब आदाब, जीवन को परिवर्तित कर दिया है। तो जो एक कला की भाव, भावना होती है कि संवाद को आगे बढ़ाना, विचार को आगे बढ़ाना, क्या तकनीक ने इस जटिलता को बढ़ाया है या इस परिस्थिति में चीज़ों को सरल बनाया है? मैं आपसे शुरुआत करती हूँ।
हमारे एक बुजुर्ग कवि बलबीर सिंह रंग, वो अशार भी कहते थे, गीत भी लिखते थे। उन्होंने कहा था कि बहुत से प्रश्न ऐसे हैं जो बतलाए नहीं जाते, बहुत से प्रश्न ऐसे हैं जो सुलझाए नहीं जाते, मगर उत्तर भी ऐसे हैं जो बतलाए नहीं जाते। तो ये जो ओटीटी है, इसका जो एक्रोनिम है और या जो इसका पूर्ण स्वरूप है, उसको ओवर द टॉप कहा जाता है। इसमें संदेह नहीं कि कला, संस्कृति और चाक्षुष माध्यम जो ऑडियो विजुअल है, उसमें ये ओवर द टॉप है, ऑन द टॉप है, तभी ओटीटी है। तो एक टीटी होता था, जो टिकट चेक करता था कि कोई अनधिकारी तो नहीं आ गया। ये ओटीटी ऐसा है, इसमें कोई टीटी नहीं है जो आपकी टिकट चेक करेगा कि आप कहाँ घुस रहे हो और कहाँ क्या देखोगे। ये एक ऐसी रेल का मुसाफिर बनाता है जो ज़िंदगी की पटरियों पे दौड़ती है। अब मैं जब ओटीटी का कोई, कोई सीरीज छोड़ता नहीं हूं, जब मैं उसे देख सकता हूं तो मुझे नहीं लगता कि उसको कोई भी रोकने की कोशिश करे। मेरे पास अपना सेंसर बोर्ड है, मेरे पास अपनी मेधा है, मेरे पास अपना विचार है, मेरे पास अपना जीवन अनुभव है। अब जिसने बनाया है, अगर आपको पहले सीजन का पहला एपिसोड ही ना अच्छा लगेगा तो आप ना देखेंगे। कोई बाध्यता तो है नहीं कि आपने पैसे खर्च किए हैं, टीटी ने आपसे कोई रिश्वत भी नहीं ली है, फ्री की सीट पे भी आपको नहीं बिठाया है। तो इस ओटीटी में जो ओपननेस है, ये ओपन टेबल, टेबल टेनिस है, इसमें आप में से हर कोई खेल सकता है। बॉल कहाँ गिरेगी इसकी भी चिंता नहीं, दूसरी मिल जाएगी। और ओटीटी प्लेटफॉर्म पे आने वाली जो Web Series हैं उनमें ये देखता हूं कि आप कोई, कोई सीरियल देखते हैं तो आपको 45 मिनट देखना होता है और फिर अगले धारावाहिक की प्रतीक्षा करनी होती है। लेकिन इस प्लेटफॉर्म पर इंटरनेट की कृपा से आप 10 एपिसोड देखे बिना उठते नहीं हैं। आपका खाना पीना, आपका सोना जागना उसके साथ ही होता है। पंचायत देखा मैंने, और पहले दृश्य में ही श्रीमान जी ने, फैजल साहब ने जो धमाका किया है, इतनी सहजता से जिंदगी को उस चरित्र में उभार दिया है कि फैजल आपकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है।
Thank you.
Jitendra से तो मेरी कभी भेंट नहीं हुई, लेकिन रघुवीर यादव मेरे 40 साल पुराने मित्र हैं, नीना गुप्ता मेरी परिचित रही हैं, और इनको देखने के बाद उसका भोलापन, सरलता उसके चरित्र का, जितेंद्र का, और हमारे ग्रामीण विकास में जो विरोधाभास हैं उनका जिस तरह से निदर्शन हुआ है, ग्रामीण जगत में जितना अंधविश्वास रहता है, बरगद के पेड़ के नीचे ये भी लगे हुए हैं, वो भी लगे हुए हैं, दादागिरी के जो भयाक्रांत करने वाले और भया भयग्रस्त हो जाने वाले मामले हैं वो भी दिखते हैं कि जब पिटाई कर दी बेल्ट से तो बड़ी तृप्ति मिली, लेकिन जब भूत के कारण वहाँ सोने की ज़रूरत पड़ी तो ये तक कांप गए हो, सब थरथरा गए भैया, ये है। तो हमारे, हमारे जीवन और ख़ासकर हिंदी में जब ये हम देखने को मिल रहा है हमें, तो बहुत अलग-अलग तरह के अनुभव होते हैं और विविधता इतनी है इन सब में। जहाँ एक और पंचायत है ग्रामीण पृष्ठभूमि का, Web Series, वहीं अभी जो लेटेस्ट देखा मैंने वो बॉम्बे बेगम था, उसमें पांच नारियों की कहानी है। अब ये कहिए कि साहब इसमें सेक्स है, इसमें किसी में वॉयलेंस है, कोई अपने दर्शक की कई तरह की कमजोरियों का फ़ायदा उठाने के लिए पटकथा बनाई जाती है, कई सारे आरोप हैं। मैं उनसे सहमति या असहमति या भाषा के मामले में जो घाल गालियों की धारासार वर्षा होती है, वो अगर आप ज़िंदगी में सुन रहे हैं, हर चौराहे पे सुन रहे हैं, तो पर्दे पे देख के आपको क्या परेशानी हो रही है? तो मेरे ख्याल से मुझे तो परेशानी नहीं होती, लेकिन ये मानना कि इससे हमारे बच्चे बिगड़ जाएंगे, ये बहुत ही भ्रांत धारणा है, क्योंकि बच्चे आपसे ज़्यादा तेज़ हैं, ज़्यादा कुशल हैं और ज़्यादा समझदार हैं, इसलिए आप भय भय भयग्रस्त न होइए। और ये वो देश है जहाँ के मंदिरों पे आपको, आप किसी भी खजुराहो के मंदिर में चले जाइए या आप कोणार्क मंदिर में जाइए, जहाँ शक्ति, भक्ति और आराधना के लिए आप जाते हैं, वहाँ भी आपको मिलेगा। तो ये तो जीवन की वो चीज़ें हैं जिनको तीन तरीके से देखना चाहिए। मैं उस इस तीन बातों को बता के अपनी बात को विराम दूंगा कि हम क्यों देखते हैं, हमारा मकसद क्या देखने का, हम क्यों चिपक जाते हैं, क्या चुंबक है उसके अंदर। या तो वो आपके एस्थेटिक्स में समा जाती है, कोई सौंदर्य शास्त्रीय नजरिया होता है, आपकी सौंदर्य अभिरुचि के फ्रेम में अच्छी होती है। तो मैं मानूंगा कि टेक्नोलॉजी के आधार पर, कैमरा वर्क के आधार पर बेहतरीन होता है। उसमें कुछ हमारे उपकरणों के आने के बाद, और हर आदमी एक कलाकार है। अरविंद जी अभी हम नाटक देख रहे थे तो स्वयं कैमरा वर्क कर रहे थे, और मैं देख रहा था कि कैमरा मैन की तरह कर रहे थे कि कौन आर्टिस्ट, वो तो डायरेक्टर है, उन्हें पता है कौन अगला बोलने वाला है, तो उसका ऑडियो भी वहाँ से मिल जाएगा, फिर मूवमेंट मिल जाएगा। तो जितना वेलोसिटी, जितना मूवमेंट आपको आपके एस्थेटिक्स को संतुष्ट करने के लिए चाहिए, उतना ओटीटी हमें देती है सामान्य धारावाहिकों की तुलना में, इसलिए ये श्रेष्ठ है। एक ताली से बात नहीं बनेगी, बजा सहमत है सब बजा दो। <laughs> एक भी ध्वनि विहीन ताली थी वो। <laughs> बस एक मुझे एक भ्रम देने के लिए बजाई गई थी कि मैं हम आपकी बात को पसंद कर रहे हैं। दूसरा नजरिया है एस्थेटिक्स के मामले में। एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा कि जो शुरुआत हुई थी दूरदर्शन पे हम लोग के ज़माने से, तो उसको हम चिपक जाते थे। फिर अशोक कुमार बता रहे हैं उस प्रकरण के बारे में, उसको भी बड़े ध्यान से नैतिक कर्तव्य समझ के सुनते थे कि आज के एपिसोड की हमें नसीहत क्या मिली या आगे हम क्या देखने वाले हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर की कहानियों पर जो वासु आ, वासु साहब ने बनाई थी कहानियाँ रविन्द्रनाथ टैगोर, टैगोर की कहानियों पे, अद्भुत। उसका एस्थेटिक्स मुझे नहीं लगता उससे बेहतर मैंने बंगाल की संस्कृति को देखा है। तो वो एस्थेटिक्स के लिए अच्छा लगा। तो अन्य धारावाहिकों की तुलना में उसने अपना नंबर ज़्यादा ले लिया हमसे। दूसरा है आपका सोशियोलॉजिकल प्लेटफॉर्म, आपका सामाजिक चेतना का स्तर, कि आपको समाजशास्त्रीय आधार पर वो आपको अपील करता है कि नहीं करता। अब चाहे पाताल लोक लो या आश्रम लो या ये सब बिखरी हुई रियलिटीज़ को लाने वाले लोग हैं। कहीं ना कहीं आपको लगेगा कि देखिए ये ये ज़्यादा दिखा रहे हैं, ये उनकी कमी है कि वो ज़्यादा दिखा के उनका मंतव्य कहाँ गलत होता है ये भी दर्शक को पता लगता है, है ना। तो चलिए, दर्शक का दिल हमारा बहुत बड़ा है, वो माफ़ करना जानता है, तो अनदेखा भी करना जानता है। उसके अपने घर में जो लोकतंत्र है उसमें उसकी वो मर्यादा रखता है। और अब तो बच्चों के साथ देखने में भी कुछ नहीं है भाई, आ, वो हमसे ज़्यादा आगे की बात बता देते हैं कि आप पापा वो देख लीजिए उसमें और ज़्यादा अच्छा है। अब तो बच्चों के बच्चे भी आ, मेरे सामने हैं। तो सामाजिक समस्याओं का एक नाटक अभी हमने देखा, और मैं आपको सच बता बताऊं कि एक जीवंत है और एक पर्दे पर है। पर्दे पर और जीवंत, और पर्दा भी नहीं, आपके मोबाइल पर है। ओटीटी का सबसे बड़ा जो सुख है कि आप कहीं भी बैठे हैं, आपका पड़ोसी भी नहीं जान पाएगा कि ये क्या देख रहा है। इतना यूनिडायरेक्शनल किस्म की स्क्रीन आ गई हैं और आपने उसके भी पंख निकाल दिए हैं कि क्या देख रहे हो, बगल वाला नहीं देख पाएगा। तो जो सामाजिक समस्याएं हैं उनको किस तरह से आपने राजनीति को, खेल को, विवाह को, हमारे आपसी संबंधों के और जितने फलक हैं उनको उसमें लिया है। तो वो अगर समाज के समानांतर हमें एक दुनिया दिखाते हैं जिसमें सच्चाई है, और कोई भी कला बिना अतिरंजना के बनती नहीं है। कवि की कल्पना में भी इतनी ऊंची ऊंची उड़ान होती है, किसी भी काल का साहित्य देख लीजिए, अतिरंजना के बिना वो कभी आगे बढ़ता ही नहीं। तो वहाँ सेक्स भी होगा तो वो अपनी मर्यादाओं में या अतिरंजना में होगा। वहाँ अगर वायलेंस होगी तो वो भी अतिरंजना में होगी। वो गैंग ऑफ वासेपुर से अनुराग कश्यप ने शुरू कर दिया था, मिर्ज़ापुर में उसका क्लाइमेक्स भी दिखाई दिया या पाताल लोक में दिखाई दिया। तो वो हिंसा और रक्त, रक्त जो बोलता है, रक्त का बोलना ओटीटी प्लेटफॉर्म का पहला सूत्र है उसकी सफलता का। क्योंकि हम हम सब के अंदर कहते हैं ना, रक्त खोलता है, क्या तुम्हारा खून ठंडा है या तुम्हारे अंदर खून नहीं बहता। और फिर अंत में ये भी कि चाहे हिंदू है, मुसलमान है, सिख है, ईसाई है, हम सब के लहू का रंग एक है। तो ओटीटी प्लेटफॉर्म एक प्रकार की धार्मिक समन्वय की भावना को भी बहुत अच्छी तरह से रंग, वर्ण, जाति, लिंग लिंग का भी अंतर नहीं है, जेंडर बायस भी नहीं है। और लड़कियां भी जिसमें काजोल थी वो धकाधक गालियां दे रही थी, वो भरतनाट्यम की जो नर्तकी है।
तीसरा और अंतिम बात कह के मैं अपनी बात को विराम दूंगा, तीसरा है साइकोलॉजिकल, जो मनोवैज्ञानिक आधार है, हमारे मन पर क्या असर पड़ता है। तो बहुत सारे जो इस तरह के ओटीटी के सी, सीजन आपने देखे होंगे, उनमें मनोविकृत लोगों का भी बोलबाला रहता है। जैसे ब्रीद पहला वाला आया था, वो एक मनोविकृत आदमी था कि अपने बच्चे के ऐसे रोग के लिए जो असाध्य रोग था उसके लिए हत्याएं कर देता है, क्योंकि उसकी ऑर्गन डोनेशन की बारी बहुत देर में आने वाली है। फिर ये अभिषेक बच्चन वाला जो ब्रीद आया, उसमें आप सोच नहीं सकते कि वही आदमी जो सबका रक्षक है वही भक्षक है। बहरहाल कहानियां भी हैं, जीवन भी है, अभिनय भी है, अभिनेताओं के लिए अवसर भी है, क्योंकि बहुत ऊंचे अभिनेताओं को नहीं लिया जाता है, लेकिन अभिनेता अगर खुद आना चाहें तो उनका स्वागत है। सैफ अली का स्वागत है। मसाबा मसाबा में नीना गुप्ता ने अपने आप को प्रस्तुत किया और हर कोई अब ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आना चाहता है और गुहार भी लगाते हैं कि भैया इसके लिए कोई ऐसा सेंसर बोर्ड हो, आईएनबी मिनिस्ट्री को देखना चाहिए कि कितनी हद तक जा सकते हैं। हदें कोई नहीं है, हदें हैं तो हमारे अपने अंदर है।
धन्यवाद अशोक सर, बहुत ही सुंदर रूपरेखा आपने बांधी है इस समय ओटीटी प्लेटफॉर्म को लेकर। आपकी बात से मैं ती, जो तीन प्रमुख बातें और यहीं पे मैं फैसल साहब को भी लेकर आऊँगी। सर ने बात करी एस्थेटिक्स की, सोशियोलॉजिकल इम्पैक्ट और सबसे ज़्यादा जो प्रमुख बात करी एंगेजमेंट की। आ, फैसल जी, वो ज़माना था जैसे सर ने भी बताया कि हम एक कड़ी से दूसरी कड़ी का इंतज़ार करते थे। चंद्रकांता के पहले एपिसोड में क्या हुआ, हम वेट करते थे कि अगले संडे क्या होगा। अब वो जो आ, इंतज़ार की घड़ी है वो अब कम हो गई है, एक ही धक्के में हम सारे एपिसोड सब देख सकते हैं, ठीक है। अब ऐसी परिस्थिति में क्या जो एक वो चाव था कला के साथ, उसका वो जो इंतज़ार, वो जो जो खूबसूरती थी फिल्मों की और टेलीविज़न की, क्या ओटीटी ने इसको समाप्त किया है? क्योंकि देखिए आपने फिल्म्स को भी पूरा मैनेज करा है, Web Series को भी आप मैनेज कर रहे हैं, क्या आपको लगता है कि ओटीटी जो फिल्म के साथ जो एक प्रेरणा होती है, एक लगाव होता है, कहीं ना कहीं उसे समाप्त कर देता है और हमें कहीं ना कहीं उत्तेजित बना देता है देखने में भी और अपने इम्पैक्ट में भी? जैसे सर ने बताया कि किस प्रकार से मसाबा मसाबा Web Series हो या कोई भी Web Series हो, सोशल मीडिया पर एकदम एक भरपा भरपूर रिएक्शन होता है, I support this, I do not support this, जो सही भी है, क्योंकि फिल्म्स का एक सबसे प्रमुख तात्पर्य है कि हमें जागरूक रखना, ये तो सही भी है, लेकिन कहीं ना कहीं जागरूक के साथ साथ हम क्रोधित भी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। तो क्या ये ओटीटी जो है ये क्रोध और जो आ, कला के साथ जुड़ी हुई जो प्यारी प्यारी बातें हैं, इसके बीच में कुछ बहुत भारी लाइन खींच रहा है? फैजल जी।
नहीं, ऐसा तो नहीं है। एक्चुअली आप अगर बेसिक जब शुरुआत से अगर मैं आपको बताऊं तो वो है जब एच बी ओ लॉन्च हुआ था होम बॉक्स ऑफिस, तो एच बी ओ के पास एक सीरीज़ थी, उसका नाम था द वायर और बोर्ड वॉक एम्पायर।
तो उससे लोग कहते हैं कि सीरीज़ जब शुरुआत में जो है, और स्कॉर्सेसी खुद गए थे करने के लिए, और एचबीओ ने जो है मना कर दिया था कि हम नहीं करेंगे। और वो टेक्निकली वो सीरीज़ जो है वो एक तरीके से बुक है आज की डेट में कहानी और आ, सिनेमा की। उसी तरीके से बहुत साल बाद ब्रेकिंग बैड आया, उसके पहले बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें बनी हैं। और उसने क्या किया है ओटीटी या, या फिर हम जिसको हम कहते हैं Web Series ना, उसने सिनेमा को अपग्रेड कर दिया है, क्योंकि वो लोग उससे ज़्यादा अच्छा कंटेंट जो है टीवी पे देख रहे हैं या इंटरनेट पे देख रहे हैं। तो सिनेमा बनाने के लिए उनको और मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि हम अगर हम आप हम आप अगर एक, एक सीरीज़ को बहुत मानते हैं ब्रेकिंग बैड, सबने देखी है उस सीरीज़, या फिर नार्कोस देखी है, तो नार्कोस के आने के बाद जो सिनेमा मेकर थे वर्ल्ड वाइड, उनको लगा बॉस तो ये लोग इंटरनेट पे कर रहे हैं ये सब, तो हमें तो एक, एक ग्रेड ऊपर आके लिखना पड़ेगा। तो वो एक बड़ा कंपटीशन है जो चल रहा है, जो हेल्दी है। और उसमें क्या हो गया है कि आप अगर आप जैसे हमारे यहाँ हमारे यहाँ भी काफ़ी अच्छी बनी सीरीज़, पर आप उन लोग जो नेटफ्लिक्स पे चले जाइए या शो टाइम पे चले जाइए, वो लोग बहुत पहले से ये फॉर्मेट क्रैक करके बैठे हैं। और वो इतना इंगेजिंग होता है कि लोग को कहते हैं हम हम यार फिल्म क्यों देखें, फिल्म इससे अच्छी है क्या? तब जाके पता लगता है कि तब कोई वहाँ पे जाके सिनेमा बनता है ढेर सारा अच्छा सा। हम क्या करते हैं कि हम आ, अभी तीन से चार साल और लगेगा, तब यहाँ पे भी लोग कहेंगे यार हम सिनेमा क्यों देखने जाएं, मतलब उससे अच्छा हो तो बताओ। तो वो वो ख़त्म हो गया है। वो अच्छा ही हुआ है कि ओटीटी या इस डिजिटल कंटेंट ने आके एक तो पूरे लैंग्वेज का बैरियर जो है उड़ा दिया है। इंडियन लोग बैठ के स्पेनिश शो देख रहे हैं, <laughs> वो भी वो भी लगातार बैक टू बैक देख रहे हैं, और सबसे ज़्यादा कंजम्पशन हमारे यहाँ पे है। और जो है तो टेक्निकली या फिर क्रिएटिव वाइज जो है एक बहुत बड़ा अच्छा एक कंपटीशन चल रहा है बिटवीन फिल्म मेकर्स कि यार फिल्म जो है इसके अबव कुछ सोच के करना पड़ेगा। तो अच्छा हो रहा है, मुझे तो इससे हेल्दी है।
अच्छा अशोक सर, मैं आपके विचार जानना चाहती हूँ। फैज़ल जी कह रहे हैं कि अब content is the new king. अब क्योंकि हम जानते हैं हम बहुत सारे विभिन्न ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं, डिज्नी भी है, नेटफ्लिक्स भी है। अब ऐसी परिस्थिति में ये बात तो बिल्कुल अच्छी है कि कंपटीशन है, मोनोपोली किसी एक की नहीं हो सकती है। अशोक सर, जब ऐसी परिस्थिति में जब content is the new king अगर हम इस वाक्य का उपयोग करें तो क्या consumer driven films, consumer driven perspectives coming forward from OTT platforms, is it good or bad then?
जब कोई प्लेटफॉर्म इतना विराट हो जाता है, बड़ा हो जाता है, तो आप सिंप्लीफाई नहीं कर सकते। सरलीकरण से मैं कहूँ कि अच्छा है या बुरा है, उसके ऊपर ये वरदान है या अभिशाप है। अब मैं इसको दोनों सिद्ध कर सकता हूँ।
अगर मेरा नज़रिया अलग तरह से काम करेगा। मैं कहूँ ये साहब वरदान है। क्यों वरदान है? साहब कोरोना में जीवित रहने की ललक दिखाई है इसने। जब सभी लोग निराश थे, हताश थे, अंधेरा था, सिनेमा में जाने का अवसर नहीं था, तब नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम, हॉटस्टार या और जितने भी, फिर तो जी फाइव भी आ गया और पता नहीं कितने कितने प्लेटफॉर्म्स पे ओटीटी सक्रिय है। तो इसने हमारे मनोरंजन धर्म में एक अनुपात को तो बना दिया है या बिगाड़ दिया है? बिगाड़ दिया है इसलिए कि भाई हम एक सप्ताह प्रतीक्षा करने के बाद पीवीआर जाते थे या दिन भर काम करने के बाद हम टेलीविज़न के सामने देखते थे और अपनी अपनी रुचि के कार्यक्रम हमारे सामने होते थे। लेकिन अब कमबख्त ये है कि कहानी शुरू हो गई और आपके पास मौका है कि आप इसको देखो। छः छः एपिसोड देने के, देखने के बाद नींद की झपकियां आ रही हैं, आप आंखों पे छींटे मार मार के सातवां एपिसोड भी देखोगे और फिर बेताब हो जाओगे कि अंत में क्या होने वाला है। फिर भी रास्ता छोड़ दिया जाएगा। गेम ऑफ थ्रोन्स का एक सीजन खत्म, दूसरा आया, तीसरा आया, चौथा आया, लगे हुए लगे हुए, फैंटेसी है उसमें। तो इस तरह का काम हमारे यहाँ नहीं हुआ जैसा गेम ऑफ थ्रोन्स का था, या बहुत सारे हैं, अब उनकी गिनती कराने में बैठ गए तो बहुत लंबा समय बीत जाएगा। लेकिन हम अपने देश के परिप्रेक्ष्य में देखते हैं तो हमारे पास पेंडेमिक में वक्त था, हमने वक्त दे दिया। बहुत सारे लोग जो वर्क फ्रॉम होम कर रहे थे, दो लैपटॉप लेके बैठते थे, एक तरफ उनका काम चलता था, दूसरे पे नेटफ्लिक्स या अमेजोन प्राइम चलता था, जिस पे मनोरंजन भी हो रहा है और काम भी हो रहा है। तो इस तरह से ये एक वरदान था। और आपके आपके कर्म क्षेत्र से मुक्ति में जो प्राप्त ऑक्सीजन है और कोरोना विहीनता का सुखद मौका है, और आपका मस्तिष्क भी आनंदित है, हृदय हिलोरें लेता है, और आप हर प्रकार से एक तृप्ति बोध लेकर वहां से उठते हैं। नज़रें आपकी टेलीविज़न स्क्रीन पे होती हैं अगर आप एक इंटरनेट सपोर्टेड टीवी पे देख रहे हैं, और हाथ दाल में और रोटी में होता है, और हाथ यंत्रवत आपके मुख तक ही आते हैं, लेकिन आंखों का अवरोध नहीं बनते। आप खाना वहीं करते हैं, पीना वहीं करते हैं, और जो मोबाइल पे ही उसे कंटिन्यू करना चाहें उसको बाथरूम में भी ले जाते हैं। तो इस ताकत को तो आपको पहचानना पड़ेगा और उसको मानना पड़ेगा कि ये ओटीटी प्लेटफॉर्म एक नई सौंदर्य अभिरुचि के साथ एक नया विकल्प सिनेमा के लिए है, जिसमें कोई सेंसरशिप नहीं है। हम अपने सपने में सेंसर नहीं लगाते। तो ओटीटी को मैं मानता हूँ एक सपना जैसा है जिस पर कोई अवरोध नहीं है, और जो जिन भावनाओं से आप्लावित रहता है उन्हीं भावनाओं को सपनों में देखता है। नेगेटिव आदमी नेगेटिव सपना देखेगा, पॉजिटिव आदमी पॉजिटिव सपना देखेगा। तो हमारे समाज में नेगेटिव भी हैं, पॉजिटिव भी हैं, और सपनों का कोई रोकथाम नहीं है। मुंगेरी लाल के हसीन सपने मैंने लिखा था बहुत पहले, सपनों के आने जाने पे कोई रोकथाम नहीं होती है। तो इस लिहाज से ये एक नए ज़माने की संप्रेषण कला है। एक संप्रेषण कला वो नुक्कड़ नाटक थी, उसने भी रोमांचित किया क्योंकि वो साकार साक्षात मानवीय स्वरूप में दिख रहा है। और ओटीटी को कभी एक्टर्स की कमी नहीं पड़ेगी, ये आश्वस्ति भी दे रहा है। अरविंद गौड़ हमें आश्वस्त करके गए हैं कि ओटीटी अगर हर दिन नई नई सीरीज आती जाए तो कलाकारों के लिए अरविंद गौड़ के पास चले जाना, एक से एक बढ़िया खूबसूरत चेहरा है और अच्छा भावाभिव्यक्ति करने वाले लोग यहाँ पे हैं। तो मैं नाटक को बधाई दूंगा। ओटीटी में नाटक का, एनएसडी का और उन लोगों का योगदान है जिन्होंने अभिनय को जिंदगी के समानांतर लाके खड़ा कर दिया है। तो मैं आप सबको बधाई देता हूँ इस नाते। और बाकी आलोचनाएं तो होती ही हैं। मैं अगर लोकप्रिय कविता लिखता हूँ और मैं एक जामिया मिल्लिया का प्रोफेसर भी हूँ, आज मैं कहीं कुछ भी हूँ, कहीं मैं केंद्रीय हिंदी संस्थान में हूँ, तो मुझसे लोग उम्मीद करेंगे कि हंसाना अरे बड़ा बुरा काम है यार, ये किसी विद्वान को तो मनहूस ही रहना चाहिए, है ना। मैं एमए हूँ, एमलिट हूँ, पीएचडी हूँ, डीलिट भी हो गया अभी भाषा विश्वविद्यालय से, मानद उपाधि मिली मुझे इसी मार्च के महीने में। तो हम अपनी मनहूसियत से विद्वान माने जाएं, ये ओटीटी नहीं चाहता है। आप उस पर बात करिए, आप उस पर बात करिए, उसके गहन गंभीर परतों के अंदर जो परतें हैं उनको एक्सपोज करिए, उन परतों के अंदर सच्चाई कितनी गहरी दबी हुई थी वो निकाल के लाई गई है, इसको अप्रिशिएट करिए। हाँ, भाषाविद भाषा की निंदा करेंगे, धर्मशास्त्री धार्मिक दृष्टिकोण से उसकी निंदा करेंगे, बहुत नैतिकतावादी लोग उसको देखने में रस लेने के बाद उसकी निंदा करेंगे, देख लेंगे फिर कहेंगे भाई हम्म हम्म हाँ। तो ये हूँ हूँ और हाँ जो है ये भी एक प्रतिक्रिया है। और आप उसकी बाकायदे चरित्रों की व्याख्या करें कि बेगम, बॉम्बे बेगम में पांच महिलाएं हैं और उसमें जो बीच वाली है एक सबसे बड़ी रानी है, उसके नीचे उसकी अधीनस्थ है, उसके नीचे उसकी अधीनस्थ है, एक बड़ी रानी की सौतेली बेटी है और एक आउट ऑफ द बॉक्स खड़ी हुई वेश्या है। और उन पांचों के बीच में जिस तरह से उसको बनाया धुरी को, पूजा भट्ट ने बहुत अच्छा अभिनय किया है, सभी ने। ओटीटी की सबसे बड़ी खूबसूरती क्या है कि अभिनय कमाल, अब जिस फैजल को देख रहे हो यहाँ, आप देखो उसमें पंचायत में, अरे चरित्र में घुसे हुए हैं, इतने काम कूल और अपने उत्तेजित हो जाने वाले मित्र को भी उत्तेजना उसकी शांत करते हैं, और जब वो उत्तेजित नहीं होता है तो उसको भड़का भी देते। तो हर तरह का कौशल एक कस्बाती ग्रामीण युवक का जो चरित्र होता है ब्लॉक डिवीजन में और पंचायत में, वो इन्होंने बहुत अच्छा अभिनय, मैं मानता हूँ कि जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता मैंने देखे हैं, एक अली फजल देखा, एक फैजल देखा, ये दोनों ने बहुत अच्छा अच्छा काम किया। मलिक, मैं आपका, मैं बहुत दीवाना हूँ। आपने देखा नहीं आपको देखते ही मैं क्या गहक के मिला। <laughs> हालांकि इनका आकार मेरे उसमें आड़े आ रहा था <laughs> लेकिन जो निराकार ब्रह्म तक पहुंचाने की साधना करने वाला अभिनय इनका है, आप इसके लिए अभिनंदन कर सकते हैं इनका।
जी हाँ फैज़ल, ढेरों शुभकामनाएं, बहुत बेहतरीन का, काम करें। फैज़ल साहब, अशोक सर ने हमें ओटीटी से जुड़ी बहुत सारी बातें बताई, आप प्रोड्यूसर भी हैं, चलिए कुछ व्यवसाय की ओर चलते हैं। देखिए ये बात तो निसंदेह है कि ओटीटी ने, अगर मैं नेटफ्लिक्स कहूँ, डिज्नी कहूँ, हॉटस्टार कहूँ, बहुत सारे ऐप्स हैं, उन्होंने डीमिस्टिफाई कर दिया, डिसरप्ट कर दिया है टेलीविज़न को, सिनेमा को। एज अ प्रोड्यूसर अगर आप ओटीटी वेंचर करते हैं, क्या उसने बिजनेस मॉडल्स के सामने भी कुछ सवाल उठाया? क्योंकि अल्टीमेटली देखिए, चाहे फिल्म मेकिंग में 1980 की दशक की देखूं या अभी वर्तमान दशक की देखूं, money is important, we all know money is secular, उस पर हम सब विचार करते हैं। So you think OTT platforms, क्या उन्होंने फोर्स करा है आपको बिजनेस मॉडल्स को चेंज करने के लिए या ज़्यादा सरल बनाया है बिजनेस मॉडल्स को?
देखिए, टेलीविज़न जो था ना कई साल तक वो एक सेट फॉर्मेट पे चल रहा था और उसका एक सेट कॉस्ट था, उसका सेट आउटपुट था और वहीं पर ही था वो। अगर आप नाइन्टीज़ के टाइम पे, एटीज़ के टाइम पे जब आप कंटेंट देख रहे थे तो वो जैसे हमारा मोबाइल फ़ोन होता है उस पर अपग्रेड का चीज़ आती है, तो अपग्रेड हम आप तो करते नहीं, वो सिस्टम कराता है। तो उस टाइम पे ऑडियंस को सिस्टम अपग्रेड करता था कि अब तुम ये देखो, ताकि तुम तुम आज तमस देखोगे तो तुम बुनियाद भी देखोगे, तुम सर्कस भी देखोगे और तुम फौजी भी देखोगे। पर नाइन्टीज़ के बाद से मुझे लगता है कि बीस साल तक, अभी तक दस पंद्रह साल तो लोगों ने एक ही चीज़ देखी है। आप टेलीविज़न को रिमोट पे दबाते रहिए और आपको वही, वही कहानी सब जगह चल रही होगी। तो ऑडियंस अपग्रेड ही नहीं हो पा रहा था। उसको तो बहुत देर बाद मिला है ये ओ टी टी या जो भी हम कहें, क्योंकि उसके पास, ऑडियंस के पास या तो सास बहू था, नहीं तो न्यूज़ था, और न्यूज़ भी इंटरटेनमेंट ही था। पहले भूत पकड़ते रहते थे वो लोग, फिर बीच में चिल्लाने लगे, फिर वो आदमी सोचे देखे क्या। क्रिकेट था थर्ड चीज़, क्योंकि सब और उसके पास कुछ वो तो उसको जैसे ही ये मिला, ये उसने एब्जॉर्ब करना शुरू किया, तो ये ये मतलब बैलेंस एक्ट है। मुझे तो लगता है कि टीवी को पूरा बदलना पड़ेगा अपने कंटेंट की, के, के तरीके को और दिखाने को। और रही बात बिजनेस की, तो ओटीटी बिजनेस बहुत सेफ है बनिस्बत टीवी के। उसमें बजट भी ठीक होते हैं और क्या है कि एक ही बार में एपिसोड आना है, कमिटमेंट बहुत बड़ा होता है कि आप एक एक जो एक्टर है उसे अगर मान लीजिए तीन सीज़न करना पड़ा वो तो तीन साल तक उसे याद अपना वेट बॉडी सब वो थोड़ा सा टफ है उसके लिए। ये बहुत ज़्यादा मतलब कमिटमेंट का है। हम लोग ने भी आ, बनाया एक सीरीज़ उसको अभी दो साल तीन साल बाद शूट करने जा रहे हैं तो वापस से परेशानी हो रही है कि ये तो कैसा दिखता था उसका वेट वैसे करो। तो ये सब ज़्यादा चीज़ें बजट वाइज या फिर कॉमर्शियली इट्स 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 मतलब इट्स विन विन वो है सिचुएशन। टीवी को थोड़ा सा जो है ठीक ठीक होना पड़ेगा मैं कल भी यही कह रहा था थोड़ा सा वो थोड़ा सा चेंज होगा तब कुछ हिंदुस्तान जो है बदलेगा। <laughs>
नहीं फैजल, बहुत हंसते हुए आपने ईमानदारी की बात बताई है। मैं इसी बात पर अशोक सर के पास आऊँगी। Ashok sir, you are a poet also, you are a author also. जिस तरह फैजल भाई ने बताया कि एक वो दुनिया थी रीटेक की जो पर्दे पर थी, पर आज जो रन और री रन है वो इंटरनेट पे भी है, जहाँ जो ऑडियंस है, जो कंज्यूमर है, वो एक एक्टर को दोबारा दोबारा देख सकता है। क्या आपको लगता है फिर एक्टर के सामने अब नई और चुनौतियां आ गई हैं? क्योंकि भाई देखिए, अब पर्दा जो है वो कांस्टेंट, जो पहले एक कांस्टेंट था कि शायद वो मुझे केवल सिनेमा घर में मिलेगा, अब वो पर्दा मेरा फ़ोन है, मैं कभी भी कहीं पर भी उस एक्टर को दोबारा दे, देख सकती हूँ। क्या आपको नहीं लगता कि फिर कलाकार के लिए जो ऑलरेडी बहुत सारी परिस्थितियों और चुनौतियों में होता है, उसके सामने नई विडंबना खड़ी कर दी है ओटीटी ने?
आमना साहिबा, अगर काम मिल रहा है तो विडंबना नहीं है, ये उसका अवसर है और ये उसका सौभाग्य है कि एक के बाद एक उसको काम मिलता जा रहा है। अब काम करोगे तो चुनौती तो होगी मेरे भाई। आपने ऐसे बहुत सारे अभिनेताओं के बारे में सुना होगा कि इस दंगल फिल्म के लिए उसने इतना किलो बढ़ा लिया, और भूमि पेडनेकर जो बालिका है, जो हईसा नाम की फिल्म थी, दम लगा के हईसा, उसमें उसने अब ऐसी कमनीय हो गई है उसकी काया कि आप कल्पना नहीं कर सकते कि उसको आयुष्मान खुराना को कितनी दिक्कत आती होगी। तो दिक्कत तो आयुष्मान खुराना की भी है कि अभिनय करना है तो बेटा इतनी भारी को उठा के ले जाना पड़ेगा, तो आपको अपने आप को इतना बलशाली बनाना पड़ेगा। चरित्र की मांग है वो अभिनेता को एक चुनौती के समान होती है, लेकिन वही उसका आनंद होती। मिलने वाली तालियां, मिलने वाली प्रशंसाएं, मिलने वाला पारिश्रमिक, मिलने वाली ख्याति, मिलने वाला वैश्विक हो जाने का मजा, ये सब भी तो मिलता है ना। तो ये बदलती हुई संस्कृति है, बदलती हुई संस्कृति में सब कुछ बदल रहा है, भाषा बदल रही है, व्यवहार बदल रहा है, लेकिन मानवीय जीवन मूल्य वही रहते हैं, वो कभी नहीं जाते। हमारी द्वेष, हमारी घृणा, हमारा प्यार, हमारी नफरत, हमारी हम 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 विभत्स को भी रस मानते हैं। देखिए, विभत्स जो कि घृणा होती है, घृणा आप नाक दबा लेंगे। आज एक उपन्यास पे चर्चा हो रही थी, वहाँ उस पानी को पीने के लिए बाध्य हो गए पेंडेमिक के दौरान, जिसमें सीवर लाइन का भी पानी आ जाता है। उसका ऐसा जो मंजर कशी है उसकी, वो अगर तस्वीर पे दिखाओ तो वो भी आपको विभत्स रस रस देगी। <laughs> उसमें भी रस होगा, हालांकि विभत्स होगा, दुर्गंध होगा, जुगुप्सा जिससे घृणा होती है, ममता, तो ये सारे जो हमारे मनोभाव हैं ये ज्यों की त्यों बने रहेंगे, सदा रहे हैं, सदा रहेंगे। और ओटीटी उनको एक लाभ लेकर दिखा रही है। लाभ ये है कि इसमें आपका कमर्शियल ब्रेक नहीं है, आपका रसभंग नहीं होता। आप एक रॉ में चार सीरीज देख सकते हो, चार सीरीज मतलब चालीस पचास एपिसोड देख सकते हो। ऐसे भी धुरंधर लोग होते हैं देखने वाले। अच्छा, मुझे अपने आप पे आश्चर्य होता है मैं क्यों करता हूँ, क्योंकि मैं अगर फिल्म का जरा सा भी कीड़ा तुम्हारे अंदर हो तो आप पचास दृष्टिकोण से उसको देखते हो। सिनेमा के एंगल से देखोगे, सिनेमेटोग्राफी के हिसाब से देखोगे, ऑडियो के हिसाब से देखोगे, क्या उसका बैकग्राउंड है, क्या इस बैकग्राउंड स्कोर बनाया है, कहाँ का माल मारा है, कहाँ का क्या यूज़ किया है। तो ये मारा मारी ओटीटी में बहुत चलती है। म्यूज़िक पे कॉपीराइट फिर क्लेम होते हैं, इन पे सबसे ज़्यादा <clears throat> copyright के दावे किए जाते हैं इन प्रोड्यूसर्स पे जो ओटीटी वाले होते हैं, क्योंकि ओरिजिनल म्यूज़िक बनाना ये एक अलग बात है। गेम ऑफ थ्रोन्स का जो म्यूज़िक आता था पता लग जाता था कि ये म्यूज़िक है। तो दोस्तों ओटीटी से न तो घबराना है और न इसको नसीहत देनी है, इनको आत्मावलोकन करने का अवसर देना चाहिए। हम निंदा और प्रशंसा से अलग हटके इनकी ऐसी स्वस्थ विवेचना करें कि जहां ये कमर्शियली हिट होने के लिए ज़रूरत से ज़्यादा दृश्य दिखाते हैं उन्हें रोक के, अभी कहा गया कि कहानी ही हीरो का काम कर रही है, कहानी ही सर्वोच्च सत्ता है। तो ये चुनौती राइटर्स की है। अभी मैं पहाड़ पे था, बीड़ बिलिंग में, और वहाँ तीन चार राइटर्स लगे हुए थे ओटीटी वाले। दिन भर वहाँ देखते थे, प्रकृति में रहते थे और सीन पे सीन दनादन लिखते थे। और आ, मेरे दामाद जो हैं वो एक वो सिनेमाटोग्राफर भी हैं और साउंड इंजीनियर भी हैं। उन्होंने पैंतीस मिनट की एक फ़िल्म बनाई और वो कहीं ना कहीं किसी ऐसे ही प्लेटफॉर्म पे दिखाई भी जाएगी या शॉर्ट्स पे दिखाई जाएगी, लेकिन अद्भुत फिल्म थी। मैंने बैक टू बैक चार पांच बार देख ली, इसलिए नहीं कि वो मेरे दामाद ने बनाई थी, इसलिए कि वो खूबसूरत फिल्म थी, उसमें फिल्म का व्याकरण था। तो यहाँ क्या है, आपको अपनी क्षमता दिखाने का भरपूर अवसर मिलता है Web Series में। आप जितने टैलेंटेड हैं उतना आपको दिखाइए, करके दिखाइए, बताइए, लोगों को बांधिए। हमने भी काम किया, वंश नाम का सीरियल लिखा था मैंने 95 में आर के बैनर पे। फिर चार पांच एपिसोड मैंने प्रकाश झा के लिए लिखे थे, इसके मुंगेरी लाल के हसीन सपने, गाना भी मेरा बनाया हुआ था।
और मैं लगा रहा हूँ, कवि सम्मेलन तो एक ऐसी चीज़ है जिसमें सर्वाधिक ख्याति मिल गई, पर सर्वाधिक कम रुचि रखता हूँ उसमें। मैं भाषा के विकास में या सिनेमा के विकास में या नाटक में, जब ये बच्चे नाटक कर रहे थे तो मुझे वो दिन याद आ रहा था सन पचहत्तर का, इमरजेंसी घोषित हो गई थी और मैं और सफदर हाशमी दोनों चांदनी चौक में खड़े होके बाबा नागार्जुन की कविता सुना रहे थे। और वहाँ सुनने वाले जो थे उन्होंने हमसे कहा कि रुक जाओ बच्चों, रुक जाओ, <laughs> ये पुलिस के यहाँ खड़े हैं। और पुलिस वाले लोग भी कह रहे हैं हमें नहीं पकड़ेंगे, इनकी जो बहादुरी है हम इसको सलाम करते हैं, पुलिस वाले हमें नहीं पकड़ रहे, उनको आदेश है कि अगर कोई खिलाफ बोले सियासत के तो पकड़ लो। तो ये जो बच्चे हैं जो अभी हमारे श्रोताओं में भी बैठे हुए हैं, इनको कोई पकड़ेगा नहीं। इनकी शिद्दत से महसूस करने के बाद जिस तरह के अभिनय को अंदर से निकाल के ला रहे हैं, समाज से जोड़ के, वो एक ताकत होती है। तो ओटीटी प्लेटफॉर्म पे आने वाली चीज़ें सिर्फ कमर्शियल होके न रह जाएं, इतना बस आत्मावलोकन करें तो ये और बेहतर हो सकता है।
बहुत ही आ, सुंदर तरीके से एक बार फिर अशोक सर ने हमें बहुत गहरे पॉइंट्स दिए जिस पर हमें मंथन करने की ज़रूरत है। मैं अशोक सर का जो पॉइंट है कि कमर्शियल एस्पेक्ट, मैं एक बार फिर फैज़ल साहब के पास उसी कमर्शियल एस्पेक्ट को लेकर आऊँगी। फैज़ल जी, आ, दुनिया बदल गई है, सोशल बिहेवियर बदल गया है, आ, कौन सी चीज़ पर कितने लाइक्स आए डिसलाइक्स आए वो हमारे डिसीजन मेकिंग को इम्पैक्ट करते हैं। कितने व्यूअर्स ऑर्गेनिक हैं या कितने व्यूअर्स ऑर्गेनिक नहीं हैं, ये किसी भी ओटीटी प्लेटफॉर्म को चलाने पर आ, चलाने पर भी एक इम्पैक्ट करते हैं। As an actor, as a producer, please guide us कि ऐसी बदलती हुई दुनिया में कम्युनिकेशन स्ट्रैटेजीज को एक एक्टर, एक प्रोड्यूसर के रूप में किस तरह से तालमेल सही सही कैसे बिठाया जाए, क्योंकि देखिए लाइक्स के साथ साथ डिसलाइक्स भी आ रहे हैं, लाइक लाइक्स के साथ साथ रिट्वीट पर क्रिटिकल कमेंट्स भी आ रहे हैं, और एक कलाकार तैयार है सबके लिए, लेकिन फिर भी जो उसके साथ एक प्रेशर आता है, enormous pressure, as a actor, as a producer, tell us something from the communicative realms, इसको कैसे डील किया जाए?
देखिए क्या है कि अभी थोड़ा सा टाइम अजीब सा चल रहा है जहाँ पे जो है सोशल मीडिया एंगर है जो है वो कन्वर्ट हो जाता है किसी भी चीज़ को लेके। अच्छा, इसका जिस जिस दुनिया में हमें इसका प्रॉज एंड कॉन्स भी है कि होने ही वाला है, इसको कोई रोक नहीं सकता है, क्योंकि आप आ, किसी भी चीज़ को कन्वर्ट कर सकते हैं एंगर की तरफ। कि आपको अगर उसको उसने किसी कभी कभी ऐसा भी होता है कि उसने सीरीज़ भी नहीं देखी पर वो ट्वीट लिख देता है <laughs> कि ये मुझे नहीं पसंद है, ठीक है, उस, उस उसको है ना, तो वो वो अजीब सा है। दूसरा क्या है कि जब तक ये, और ये यहाँ पे हमारे यहाँ इसलिए है क्योंकि ये आसान होता है अगर कोई आर्टिस्ट को गाली बक देना या कुछ भी कर देना, क्योंकि उसको पता कुछ नहीं करेगा।
अगर अगर वो कुछ करेगा तो और तो और, और गाली खाएगा, क्योंकि सबसे सॉफ्ट टारगेट है वो। सबसे सॉफ्ट टारगेट जो है एक जो है वो, वो हमारी वो है इंडस्ट्री, कि आप उसको कोई भी आदमी किसी भी टाइम किसी भी समय गरिया सकता है और उसको सुनना पड़ेगा वो। और उसको जब वो खुद जाके उसको एक स्टेप आगे जाके अगर कन्फ्रंट करेगा तो पीछे से कोई रहता भी नहीं है। तो वो तो ये तो सच है, वो आपके बिजनेस को भी इफेक्ट करता है। अभी देखिए आज की डेट में बहुत से लोग अपना शो कैंसिल कर रहे हैं, बहुत सी चीज़ें नहीं हो रही हैं, बहुत चीज़ें गाइडलाइन के अंडर में थी, ओवर में थी, उसको भी वहाँ से जो है जो आ, आ, बाहर निकाला जा रहा है। बहुत सी चीज़ों से कहा जा रहा है कि अब हम ये बनाएंगे ही नहीं। तो ये अभी दो चार छः महीने बहुत बड़ा चेंज हुआ है, क्योंकि वो ये अभी पता नहीं चल रहा है कि ये एंगर कहाँ तक लेके चला जाएगा। कभी किसी की शूटिंग पर लोग मारपीट करने चले जाते हैं, तो वो सब है। और वो क्या है कि कल उसको अगर सेव भी करना होगा तो कोई सेव करने भी नहीं आएगा। टेक्निकली बॉम्बे के लोगों को ही जो जो आर्टिस्ट हैं उन लोग करना चाहिए, पर वो भी नहीं कर पा रहे हैं। तो अभी बिजनेस, अब मुझे ऐसा लगता है कि अभी राइटिंग का तो प्रोसेस तो है ही है। आज की डेट में अगले एक दो साल में अच्छा राइटिंग, बहुत जब तकलीफ होती है तो बहुत अच्छी जो है राइटिंग होती है। तो अब मुझे लगता है कि अगले एक दो साल में कुछ अच्छा आएगा देखने के लिए, इन सबको जो है जो हटाएगा और एक नया कंटेंट हम कुछ देखने में मिलेंगे, बनिस्बत की based on true story, based on true event से अलावा अब कहानी लिखी जाएगी जो है वैसे ही होगा, क्योंकि अभी थोड़ा सा स्ट्रेस है तो लोग काम कर रहे हैं इसको इसलिए।
शुक्रिया Faisal ji. With this once again मैं अशोक सर के पास आऊँगी। अशोक सर, एक जो बात बिल्कुल एक कांस्टेंट चल रही है आपके सारे विचारों में, वो है कि तकनीक के एक सकारात्मक प्रभाव के ऊपर आप बल दे रहे हैं और अभिनय के लिए इस तकनीक द्वारा इस नए प्लेटफॉर्म के लिए क्या नए अवसर हैं उसको भी आपने बखूबी उजागर किया है। अशोक सर, जब कहा जा रहा है digital will be the new normal now, हमने देखा कि चाहे हमारी ऑनलाइन, क्योंकि मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हूँ, तो चाहे हमारी ऑनलाइन क्लासें हों या ऑनलाइन लेक्चर को बढ़ाना हो या ऑनलाइन लेख हो या फिर एक बड़ा उसका जो रूप है ओटीटी। ऐसी दुनिया में when we have a app for every need, fitness के लिए एक ऐप है, ब्यूटी के लिए एक ऐप है, हर प्रकार का ऐप है हर तरीके से। अशोक सर, फिल्मों का फिर क्या फ्यूचर रहेगा? बड़ा पर्दा रह पाएगा? क्योंकि अगेन uh, मैं अपने अगर बारे में मतलब बताऊं कि मैंने कॉलेज का वो समय देखा है जब सेंट स्टीफेंस कॉलेज में क्लासेस समाप्त करने के बाद मैं सिनेमा को एक मानती थी कि education true sense takes place beyond the curriculum. क्लासों में तो किताबी बातें होती हैं, पर जो बड़ा पर्दा हमें सीख देता था या कुछ मन में इमोशन देता, उसकी एक अलग चार्म था। अब ऐसी परिस्थिति में जब कहा जा रहा है आज के टाइम में कि digital is the new way out, क्या बड़ा पर्दा रह पाएगा?
बड़ा पर्दा रहे या न रहे, कला बनी रहेगी, Art कहीं नहीं जाएगी, दर्शक कहीं नहीं जाएंगे, लिखने वाले कहीं नहीं जाएंगे, वो लिखेंगे, माध्यम तो उनको मिलते रहेंगे। अब मैं एक उदाहरण देता हूँ फिल्म में और ओटीटी में। मैंने एक फिल्म लिखी पानीपत साहब, आशुतोष गोवारिकर की, उसके संवाद लिखे।
और वो बहुत बड़े बजट की फिल्म थी। छोटी सी कोई ऐसी चीज़ रह जाए जो विवाद हो जाए, तो कई बार तो विवाद क्रिएट किए जाते हैं। कोई कोई तो थप्पड़ भी खा लेता है कि प्रसिद्धि मिल जाएगी। राजनीति में भी ऐसे लोग हैं जो थप्पड़ खा के आगे बढ़ जाते हैं। आप हमें गाली दे दो तो अब हमारे और नाम हुआ, हमको मिली बदनामी पर दुश्मनों की दुआ के सबसे ज़्यादा नाम हमारा ही हुआ। इस मानसिकता के लोग भी होते हैं। अब एक प्रांतीयता, भाषा, धर्म तांडव करा देते हैं। अब मैं तांडव को कई बार देखा कि कहाँ किस बात पे तांडव हो रहा है। छोटी मोटी चीज़ें तो हर जगह हैं भाई, सारे नौ रस हैं, लेकिन एक रस सबसे ऊंचा है, निंदा रस। अब वो निंदा रस भी थोड़ा सा रहने दो ना समाज में, कि जो दबा रहा है, पीस रहा है, और दूसरा शोषित है, वंचित है, भूखा है, वो भूख भी सहे और तुम्हारा कोड़ा भी सहे अनुशासन का। तो हमें एक उदार शासक चाहिए, हमें एक उदार दर्शक चाहिए, हमें एक उदार लेखक चाहिए, क्योंकि हो रहा है जो जहां सो हो रहा, यदि वही हमने कहा तो क्या कहा, किंतु होना चाहिए क्या, कब, कहां, व्यक्त करती है कला ही तब वहां। तो ये मैथिलीशरण गुप्त की पंक्तियां हैं। ये जिम्मेदारी है, हम जो अपने आप को मानते हैं कि रचनाकार हैं और हम इसको सामने लाना चाहते हैं। तो क्या हुआ, किसने उद्धार किया पानीपत का? नेटफ्लिक्स ने। और नेटफ्लिक्स पे इतनी देखी गई कि जो चेहरा मुरझा गया था आशुतोष जी का, वो खिल उठा है। तो वो आपके, आपकी वो ज़रूरतें भी पूरी करता है कि आपका जो खर्चा हुआ है वो निकलेगा, आप मुनाफे में ही रहेंगे। आप अपार करोड़ वाली नहीं कि आपने चार करोड़ में फिल्म बना ली और चार सौ करोड़ कमा लिए, वो तो नहीं है नेटफ्लिक्स में या ओटीटी में। आपको एक रीजनेबल मुनाफा मिलेगा। और सबसे बड़ी बात कि वो जो होता था ना स्टार, स्टार का तो इतना seventy percent of the budget of the film, और बाकी में सारी, सारी की सारी जो विभाग हैं उसके, जितने भी टेक्नीशियंस हैं, जितने भी जूनियर आर्टिस्ट हैं, उनमें छोटा-छोटा बढ़ जाएगा। तो इतना अंतर भी नहीं है। अब कलाकारों को भी अच्छा पारिश्रमिक मिलने का अवसर ओटीटी ने दिया है। तो ये कलाकारों की भी बाहर आई है, ये एक्टर्स के सुनहरे दिन आने की घोषणा है, और संभावित कलाकार मेरे सामने बैठे हुए हैं। तो हम इन अभिनेताओं का अभिनंदन करते हैं, हम डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ Art का अभिनंदन करते हैं। एक प्रकार से सभी को, सभी विभागों को मौका मिला है और अपना हुनर दिखाने का। नए नए लोग कभी आपने सुने नहीं, कितना बढ़िया बढ़िया निर्देशन कर रहे हैं। सारे पुराने निर्देशक ठप हो गए उनके आगे, जितना बेहतरीन काम करते हैं। क्योंकि अब क्या है, एक टोटलिटी चाहती है एक चीज़। अगर आप एक फिल्म मेकर हैं तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ सिनेमेटोग्राफी करेंगे या साउंड करेंगे या आप स्क्रिप्टिंग करेंगे, अब सारे काम करने पड़ेंगे आप। अगर करेंगे नहीं तो आपको ज्ञान होना चाहिए। और मैं क्यों इसको डेमोक्रेटिक मानता हूं इस प्लेटफॉर्म को, क्योंकि यहाँ डायरेक्टर भी सबको इज्जत देता है। पुराने फिल्म के डायरेक्टर की तरह नहीं है कि वो बैठ गए और उन्होंने उनको कहा तू अपना काम कर, तू अपना काम, इंटरफेरेंस नहीं चाहता था। सिनेमेटोग्राफर को अगर कोई बता दे साहब शॉट अगर इधर की बजाय इधर ले लेते, तू होता है मुझे सिखाने वाला। तो ये इसने अहंकार तोड़ा है। अलग अलग विभागों के जो दिग्गज लोग हैं वो अहंकार विहीन हैं, क्योंकि यंगस्टर्स हैं ये, इनका फ्रेंडली एटीट्यूड है आपस में मिलके। अगर कोई डायरेक्टर को छोटी सी जरा सी बात बता दे और रीजनेबल हो तो उसकी पीठ पे थपकियां देगा, उसको अपने साथ बैठा के दारू पिलाएगा, मोहब्बत करेगा। मोहब्बत कहाँ तक चली जाएगी इसका हम नहीं कह सकते, लेकिन करेगा। तो ये विधा प्रेम बढ़ाने वाली, दृष्टिपथ की बाधाओं को तोड़कर अनंत की ओर ले जाने वाली, जहां आप अपनी कल्पनाओं से इसे सुधार सकें, शोधन कर सकें। जिन दृश्यों को आप नहीं देखना चाहते आंख मूंद लें, और खासकर युवाओं के सामने आंख मूंद लें कि कहेंगे वृद्धों पे अभी अभी हमने तुम्हारी सेहत की खुशमिजाजी के लिए इतना बढ़िया नाटक किया था, तुम तो कम से कम आंखें मूंद लो, तुम्हें तो नहीं देखना चाहिए ये। भैया हम भी दिल रखते हैं, है ना। तो दर्शक जैसे ही चेतना संपन्न हो जाता है, ग्यारह बारह साल का हो जाता है, उससे जब तक वो धरती से नहीं जाता है तब तक वो उतने ही साल का यानी बारह साल का बना रहता है। उसकी वही किशोर कामनाएं रहती हैं, वही शोर उसके शरीर में होता है, वही शोर उसके दिमाग में होता है, वही शोर उसकी नज़रों में आता है, वही शोर वो सूंघता है, वही शोर वो सुनता है, वही शोर प्रतिध्वनित होके बाहर निकलता है। तो ओटीटी एक प्रतिध्वनि है समाज की, हमारे देश की।
बहुत सुंदर। फैजल जी, लास्ट रिमार्क्स। डेमोक्रेटाइजेशन है, कला के लिए नए आयाम हैं, तो ओटीटी विकल्प है या बदलाव की एक नई चेतावनी है?
मुझे लगता है दो, दोनों ज़्यादा एक चीज़ है कि है, अब यही है जो है, तो वो जो है एक रियलिटी है और बदलाव तो कह ही सकते हैं, पर एक तरीके ये अब रहेगा।
और कभी जाएगा नहीं, या और अच्छा होगा। डे बाय डे एक चीज़ आप रोज़ उस पर काम करते रहिए तो रोज़ अच्छा होगा। हम एक तरफ अगर आ, मतलब पाताल लोक देख रहे हैं तो हम पंचायत भी देख रहे हैं, तो हम जो है सीक्रेट गेम्स भी देख रहे हैं, तो हम साउथ का अभी एक वेट्री मारन का एक आया शॉर्ट फिल्म वो देख रहे हैं, और अभी आने वाला है और और कुछ अच्छा अच्छा देखने वाले हैं। तो ये एक एक है और और अच्छा ही है ये, इसको इससे इससे अच्छा हो नहीं सकता, सबके लिए अच्छा है, all department all actor writer के लिए सबसे बेस्ट मीडियम है। राइटिंग पे ही सब कुछ होने वाला है। तो वापस से जो है, चाहे आप कुछ भी कह लीजिए, आपको टैलेंटेड राइटर चाहिए, चाहे आप कुछ भी बना रहे हो। पहले की तरह शॉर्टकट नहीं रहता अभी, अब थोड़ा सा राइटिंग का मीडियम है और राइटर से ही चलेगा, इसलिए थैंक यू.
धन्यवाद। तो वंस अगेन तालियां हो जाएं फैज़ल जी के लिए व अशोक सर के लिए। आपने अपने सुंदर विचारों के साथ हमें बताया कि ओटीटी किस प्रकार से तकनीक का एक नया आयाम नहीं है बल्कि कला के नए रंग भी हमारे बीच प्रस्तुत कर रहा है। और आज हम देख रहे हैं कि होली का उत्सव भी है, तो वंस अगेन सभी हमारे इस सेशन में उपस्थित सभी साथियों को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। मैं देख रही हूँ रंजीत जी बता रहे हैं कि समय समाप्त हो गया है। रंजीत जी, आ, समय को देखते हुए अब हम इस सेशन को समाप्त करते हैं। एक बार फिर अशोक सर का व फैज़ल जी का बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अपने सुंदर विचारों से हमें उजागर करा और ओटीटी किस प्रकार से एक बदलाव है और वो बदलाव जो कि अभिनय के लिए, कला के लिए नए विकल्प प्रस्तुत कर रहा है, इन सारे पहलुओं से आपने हमें रूबरू कराया। आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.